तो अब तक हमने देखा sort of brick from other model add के बारे में और आप देखेंगे कि ड्राइग मतलब उसको युआत को स्थाना और बर मुझा यानि कि उसको पकारना और तो इसके बारे में में देखेंगे तो अब देते हैं क्या ड्राइं के बारे में मतलब इट को सुखाने के प्रक्रिया तो हेडिंग है ड्राइं और ड्राइं क्या होता है इट को सुखाना तो इट को वाता वरण में सुखाने के प्रक्रिया को ड्राइं कहते हैं ठीक है और जब इट को एट्मास्पियर में हम उसको hacking काते हैं ठीक है वो कंप्प्यूटर hacking नहीं है एच एसी के अलेंग ठीक है तो इसको ड्राइंग भी कहते हैं और है कि ड्राइंग का मतलब क्या होता है कि इंट के अंदर से नमी को निकाला द्राइंग तो यही प्रोसेस है चाहे हम कपड़े सुखा रहे हैं लकड़ी स रहे हैं तो सुखाने का मतलब ही यह होता है कि उसके अंदर जिर नमी है उसको बाहर निकाल देना ठीक है तो ड्राइंग आई चीज होता है तो इंट को लिए जनरली तीन से चार दिन तक सुखाते हैं तीन से चार दिन में लिए यही सुझत है और दूसरा पॉइंट है उसमें जो हम जब सुखाएंगे तो यह नहीं कि क्या कर देंगे कि उसमें जो नमी है वह 0% उसमें नमी जो है इट को हम सुखाएंगे तो उसमें नमी की मात्रा जें तीन से 4% तक होनी चलिए ठीक है शुखाने के बाद प्राक्ट इट को sun dry brick या Sun-dry-eat बोले या Sun-dry-brick बोले अथवा Green Brick बोलते हैं ठीक है Green Brick तो जब हमने इक को एट्मोस्पिया में सुखा लिया है तो जब इस तूख हो गई है तो उसको बोले के Sun-dry-eat Sun-dry-brick या Green Brick ठीक है अगला पॉइंट है Sun-dry-brick की compressive strength जब सबसे पहले हमने इक को सुखाया तीन से चार दिन तक उसमें तीन से चार बन से नहीं रही तो जो इट सुख गई है उसको हमने Sun-dry-brick बोला या Green Brick बोला ठीक है तो जो इट सुखी हुई है धोप में Sun-dry-brick है या Green Brick है तो उसकी जो compressive strength है वो 15-25 केज़ी पर सेंटिमीटर स्कायर मतलग कि इन जो है यह हमारी ठीक है तो इसके एक सेंटीमोटर रस्कॉहार एलिए पर 15-25 केजी का हम भार रख सकते हैं अग vigilant हम हम करें एबरेज कितना देते हैं तो 21 केजी पर सेंटीमिटर फोट्वार छींजाती ओर पैम है और यहां इस रहें में दे सकता है नहीं जो यह सकता है कि अगर कहीं पर ज्यादा हो रहा है तो वहां पर इंट को इतना देर तो हम क्या करते हैं एक भटी होती है तो इसा कुछ प्रोसेस होता है तो अगर हम अपने से हीट करके उसको सुखा रहे हैं तो उसको हम आटिफियल मेथड हम बोलते हैं तो नीट को आटिफियल मेथड बराभी सुखा दिया दरता है आटिफियल मेथड में स्ट्रीम और होड़ गैस का यूज़ करते हैं जिसका जो टैप्रेचर है वह 120 डिगरी से अधिक नहीं वह चलिए तो आर्टिफिसियल मेफड में इस पर सुखाते हैं तो उसमें हम क्या करते हैं कि भाब या हॉर्ट गैसे का यूज करते हैं तो इन गर्म गैसों के द्वारा भी आइट को सुखा लेते हैं अब हम देखते हैं बर्निंग मतलब उसको पकाने की प्रकरिया को क्या बोलते हैं मतलब उसको पकाना नीट को अलग अलग जोन में पकाते हैं तो कची इस अंट्राइब रिक को चट्टा लगा करके पकने के लिए तो वो कई स्टेज में फकता है एक ही बार नहीं कि उसमें आग डाल दिये और वह पकना श्रू हो गया नहीं वह उसका जोए तीन चार चरण होता है उसके अनुसार जोए प्रोसेस होता है वह पकती है ठीक है तो सबसे पहला जो इस्टेज आता है वह डी हाइड्रेशन जोन या वाटर स्मोकिं जोन तो इसक पकाने के लिए जलाने के लिए या पकाने के लिए जो सबसे पहला इस्टेज है वह क्या है डी हाइड्रेशन जोन या वाटर स्मोकिं जोन टीह 눌러 teб refillी हम नीर्जाहरीकरण तो कभी कभी क्या होता है कि पानी का कमी हो गया ठीक है तो डिखाइड्रोशन जोन में क्या करते हैं कि जो इंट होती है उसका बोडी होता है उसमें पानी की हम लोग कमी करते हैं पानी निकालते हैं water को बाहार निकालते हैं तो इसी process को क्या वह रहता है dehydration zone 400-600 degree centigrade के बीच dehydration करते हैं चार तोछ चह सब बीच में temperature रहेगा और वहां से इनीट से water निकलते हैं तो इसमें करता है लोगा तो वहां से वाटर बहुता है जी जौ या चाह靈 से तो अगर मिट्टी में कोई पदार्थ है तो चाहए तो यहां और आप पदार्थों का अक्सिडे को जाता है कि अ जितने डीपने Chase bisa सब्सक्राइब हो उसका क्या होगा पार्सियल पर मतलब होता है यासे कि कोई भी चीज है तो पार्षियल का मतलब आधा हुआ आधा नहीं हुआ ठीक है थोड़ा सा हुआ थोड़ा सा नहीं हुआ तो क्या होगा आक्सिडेशन हो जाता है तो बर्निंग में पहला इस था डिहाइडरेशन जोन लाइडरेशन जोन 400-600 डिव्रीशर गैट की वह रहता है या इसी को हम वाटारी स्मोकिंग जोन भी बोलते हैं ठीक है और दीहाडरेशन का हैं निज्जडी करण अब दूसरा इस्ते जाता है ऑक्सिडेशन ठीक है डीहाडरेशन जोन के बात क्या जाता है ऑक्सि डेसन तो ऑ обसी देशन जोन थे क्सिए क्या हुदा है इसमें बचका अंपन का अग्सिडेशन छोन में जो कर्वानी क्वारत थे उनका पार्षोन अंधा ऊक्सिडेशन ने जो बच गए थे उनका सबसे पहले कार्बन निकलता है इसके बाद क्या सर्फर निकलता है तो अक्सिडेशन जोन में सबसे पहले कार्बन इस पदार से बाहर निकलेंगे और फिर इसके बाद से वह अक्सिडेशन जोन में इंट को तब तक रखते हैं जब तक की विट्रिफिकेशन से पहले कुल कार्बन तथा सल्फर बाहर न निकल जाए तो ऑक्सिडेशन जोन में क्या करेंगे हां इत को जब तक रखेंगे जब तक की उसमें यहां कार्बन और फैफर यह वह बाहर हर निकल जाने है जो विट्रिफिकेशन तो अगला जो इस्टेज है पर्माल जो इसे वह विट्रिफिकेशन जाना है ठीक है तो उसको स्टार्ट होने से पहले कार्बन और सल्फार का जहें कंप्लीट अक्सिजेशन हो जाना है तो विट्रिफिकेशन क्या होता है इसका पूरा कंप्लीट हम आए अगले वाले वीडियो में पढ़ते हैं